Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter surface area and volume से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सीबीएसई के द्वारा 2015 में पूछा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में दिया है a well of diameter 4 metre is dug 14 metre deep. एक कुआँ जिसका diameter 4 मीटर है उसको 14 मीटर की गहराई तक खोदा गया है। The earth taken out is spread evenly all around the well to form a 40 centimetre high embankment. तो जो मिट्टी निकाली गई है उसको फैला दिया गया है कुएँ के चारों तरफ और उसके फैलाने पर 40 सेंटीमीटर का हाई embankment बन गया है। तो find the width of the embankment, तो हमें उस embankment की विड्थ निकालनी है। देखिए मैंने इसका डायग्राम ड्रॉ किया है तो मैं वो आपको दिखाता हूँ पहले। तो देखिए ये एक वेल है जो कि 14 मीटर deep है और 4 मीटर इसका diameter है और इससे जो मिट्टी खोद कर निकाली गई उससे इस तरह से जो है embankment बनाया गया है और इस embankment की हाइट 40 सेंटीमीटर है, ठीक है। और हमें यहाँ पर निकालना है कि इसकी विड्थ कितनी होगी। विड्थ का मतलब है यहाँ पर कि ये कितना होगा, हमें ये निकालना है इसकी विड्थ कितनी होगी। तो अगर हम देखें यहाँ पर, अगर हम इसको सेंटर माने तो सेंटर से लेकर यहाँ तक जो है ये हमारी रेडियस कहलाएगी इसकी, ठीक है। और अगर इसमें विड्थ और जोड़ दी जाए, क्योंकि विड्थ तो चारों तरफ से इक्वल ही रहेगी, अगर इसमें विड्थ और जोड़ दी जाए तो इससे आउटर रेडियस आ जाएगी जिसको हम बड़ा आर कह सकते हैं, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो छोटा आर रहेगा और यहाँ से बाहर तक रहेगा बड़ा आर। तो मैं जो जो चीज़ें मुझे मालूम है वो मैं पहले लिख लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ कि डेप्थ ऑफ वेल, मतलब कुएँ की गहराई जो है वो है 14 मीटर। उसके बाद रेडियस ऑफ वेल, ये हमारा diameter अपॉन टू होगी, तो diameter हमें गिवन है 4, तो 4 अपॉन टू यानी कि 2 मीटर। इसके अलावा मुझे हाइट ऑफ embankment दिया तो मैं वो लिख लेता हूँ कि हाइट ऑफ embankment. अब ये जो हमें दिया है ये दिया है 40 सेंटीमीटर, तो इसको हम मीटर में बनाएंगे क्योंकि देखिए हमारी डेप्थ भी मीटर में थी और रेडियस भी मीटर में थी, तो हाइट ऑफ embankment को हम मीटर में लिखेंगे, तो इसलिए हम करेंगे 40 अपॉन में 100 मीटर में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये 0 से 0 कट गई तो ये हो जाता है 0.4 मीटर। अब देखिए जो वेल को खोदा गया था तो उसको खोदने के बाद जो मिट्टी निकली उसके चारों तरफ फैलाई गई, तो it means जो मिट्टी निकली है और जो वॉल्यूम है वेल का वो एक दूसरे के इक्वल होंगे। क्योंकि देखिए आप देख सकते हैं कि ये जो वेल जब इसको खोदा गया तो इससे जो मिट्टी निकली इसके चारों तरफ ही फैलाई गई है, तो मतलब इस कुएं का जो वॉल्यूम होगा और साथ में जो embankment का वॉल्यूम है वो एक दूसरे के क्या होगा, इक्वल होगा। उसी का यूज़ हम करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूँ कि volume of well equal to volume of embankment. अब देखिए volume ऑफ वेल जो है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो मैं इसको लिख लेता हूँ पाई आर स्क्वायर एच। और volume ऑफ embankment क्या होगा, इसके लिए फॉर्मूला होता है पाई ब्रैकेट में बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर मल्टीप्लाई एच। अब ये बड़ा आर और छोटा आर क्या है ये मैंने आपको बताया था पहले ही, तो देखिए मैं फिर से बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर ये जो है ये बड़ा आर होगा हमारा यहाँ, इसको मैं लिख लेता हूँ कि ये है बड़ा आर, और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये है हमारा छोटा आर। अब देखिए विड्थ ऑफ embankment जो है वो मुझे मालूम नहीं है तो मैं उसे एक्स मान लेता हूँ। मैं लिख लेता हूँ let width of embankment equal to x. तो देखिए मैंने लिख लिया width of embankment equal to x metre है। अब अगर हम देखें तो बड़ा आर जो है वो छोटा आर प्लस एक्स इसको मिलके बनेगा, ठीक है। और जबकि जो छोटा आर है वो तो हमें गिवन ही है क्वेश्चन में, वो है टू मीटर। अब देखिए मैं आपको ये बताता हूँ कि volume ऑफ embankment मैंने कैसे निकाला। देखिए यहाँ पर मैंने एक सिलेंडर लिया है कि जो बड़ा है, इसमें से मुझे इसके अंदर का पार्ट जो है वो लेस करना है, यानी कि ये वाला पार्ट अगर मुझे लेस करना है, ठीक है, ये वाला पार्ट, तो इस पूरे सिलेंडर का जो volume है वो होगा पाई आर स्क्वायर एच, जिसमें मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको बड़ा आर ले लिया है, मतलब इसकी रेडियस जो है वो बड़ा आर लिया मैंने, तो इसका volume बनेगा पाई बड़ा आर स्क्वायर एच। जब ये छोटा पार्ट जो अंदर का है इसको मैं अलग करना चाहता हूँ तो इसका जो volume होगा वो होगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, जिसमें कि ये छोटा आर इसकी रेडियस हो गई। इस पूरे बड़े सिलेंडर में से ये छोटे वाला जो इसका पार्ट था वो अलग अब मैंने किया, तो मैं इसको लेस करूँगा इसके volume को, तो मतलब आपस में इन दोनों के volume लेस होंगे। तो यहाँ देखें तो दोनों में पाई कॉमन मिल जाता है मुझे, और दोनों की हाइट भी सेम है तो एच कॉमन मिल जाता है। तो यहाँ पर ब्रैकेट में बच जाता है फिर बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर. तो इस तरह से जो ये पाइप बचा है इसका volume बन गया पाई एच ब्रैकेट में बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर. तो इसी तरह से जो volume ऑफ embankment है वो इसी से निकाला गया है। और देखिए सेम ही कंडीशन यहाँ पर embankment के साथ थी, embankment में भी इसी तरह से था, ठीक है। तो यहाँ पर बड़ा वाला सिलेंडर जो है उसमें से छोटे वाले सिलेंडर को माइनस करेंगे तो volume ऑफ embankment निकाला आएगा इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर हम पुट करेंगे पाई, पाई को ऐसे रहने देते हैं क्योंकि पाई से पाई तो वैसे भी कैंसिल होने वाला है। अब देखिए आर स्क्वायर, आर स्क्वायर मतलब रेडियस, जो वेल की रेडियस थी वो थी टू, तो मैं यहाँ पर टू पुट करूँगा, टू का स्क्वायर। एच जो है वेल की वो थी फोर्टीन, तो मैं यहाँ फोर्टीन पुट करूँगा, इक्वल टू पाई। अब यहाँ पर बड़ा आर स्क्वायर, बड़ा आर जो है वो देखिए यहाँ पर आर प्लस एक्स है, तो यहाँ पर मैं आर प्लस एक्स का होल स्क्वायर इस तरह से पुट करूँगा, माइनस आर स्क्वायर. अब देखिए आर जो है इसकी वो है टू, तो टू का स्क्वायर मल्टीप्लाई एच, एच जो है वो embankment का हमने निकाला था, ये है ज़ीरो पॉइंट फोर, तो यहाँ लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट फोर। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पाई से पाई उड़ा देता हूँ, उसके बाद में टू टू जो फोर, यानी कि four multiply fourteen equal to, अब यहाँ पर देखिए यहाँ आर है, आर की जगह पे हम टू लिख सकते हैं क्योंकि हमें आर तो मालूम ही है, तो टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर माइनस ये जगह टू टू जो फोर मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट फोर। अब आगे देखिए फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स इक्वल टू, यहाँ हम लगा सकते हैं फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए की टू प्लस बी की two plus two a b मतलब टू टू जो फोर फोर एक्स हो जाएगा यहाँ पर, और फिर माइनस फोर और यहाँ है ज़ीरो पॉइंट फोर मल्टीप्लाई में। अब यहाँ और सॉल्व करते हैं, fifty six is equal to यहाँ टू का स्क्वायर हो गया four plus x square plus four x minus four multiply zero point four. अब यहाँ पर फोर माइनस का और फोर प्लस का ये आपस में हो जाता है कैंसिल, तो यहाँ बच जाता है fifty six equal to x square plus four x और बाहर है मल्टीप्लाई में ज़ीरो पॉइंट फोर। अब देखिए ज़ीरो पॉइंट फोर जो है वो मैं यहाँ ले आता हूँ, तो फिफ्टी सिक्स अपॉन में ज़ीरो पॉइंट फोर इक्वल है यहाँ पर x square plus four x. इसके यहाँ पर हम सॉल्व कर लेते हैं, इसको हटा के नीचे ऊपर लगा देंगे टेन, तो यहाँ कट जाता है ये, तो टू फाइव जा टेन और टू टू जा फोर, फिर टू से फिर ये कट जाता है टू टू जा फोर और टू एट जा सिक्सटीन। अब आगे देखिए यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं कि यहाँ ट्वेंटी एट फाइव जा ये हो जाता है हमारे पास one forty equal to x square plus four x. अभी जो वन फोर्टी मैं इधर ले आता हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा zero is equal to x square plus four x minus one forty. तो ये एक तरह की क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को यहाँ सॉल्व करना है जिससे हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट होगी। तो देखिए हमें यहाँ पर दो नंबर सोचने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर माइनस वन फोर्टी चाहिए और प्लस या माइनस करने पर फोर चाहिए। तो जैसे मैंने यहाँ पर नंबर सोचे दो, एक तो मैंने सोचा फोर्टीन प्लस का और एक मैंने सोचा टेन माइनस का। तो जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा आंसर आ जाएगा माइनस वन फोर्टी और इसी को अगर मैं सॉल्व करता हूँ फोर्टीन माइनस टेन ये हो जाता है फोर। तो इट मीन्स ये सुटेबल वैल्यूज़ हैं दोनों। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ इसको, यहाँ x square plus fourteen x minus ten x minus one forty. अब यहाँ पर हम कॉमन ले लेंगे इसमें से पहले। तो देखिए इन दोनों में से यहाँ कॉमन आ जाता है हमारे पास एक्स, इधर से बचा एक एक्स, फिर प्लस का साइन, इधर से बचता है फोर्टीन। अब इन दोनों में देखें तो यहाँ पर हमें माइनस टेन कॉमन मिलेगा, ठीक है, क्योंकि माइनस वन फोर्टी का मतलब प्लस फोर्टीन माइनस टेन है, तो माइनस टेन इसमें भी है, तो दोनों में से माइनस टेन कॉमन आ जाता है, इधर से बचता है एक्स और इधर से तो माइनस टेन कॉमन आ चुका है तो प्लस का फोर्टीन बचा यहाँ, तो यहाँ लिखेंगे प्लस फोर्टीन। अब आगे देखें तो यहाँ पर पूरे में देखें तो एक्स प्लस फोर्टीन जो है वो कॉमन मिल जाता है मुझे, यहाँ पर भी एक्स प्लस फोर्टीन है, यहाँ पर भी एक्स प्लस फोर्टीन है, और बच जाता है एक्स माइनस टेन इस तरह से। देखिए जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि एक्स प्लस फोर्टीन भी जीरो के इक्वल है और एक्स माइनस टेन भी जीरो के इक्वल है। तो बाकी का क्वेश्चन मैं यहाँ कर लेता हूँ, थोड़ा सा रह गया बस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि एक्स प्लस फोर्टीन जो है वो ज़ीरो के इक्वल है, तो इसलिए एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। यहाँ इधर आके जब ये राइट में शिफ्ट होगा तो माइनस फोर्टीन हो जाएगा, तो एक वैल्यू हमारी एक्स की आई है माइनस फोर्टीन, और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो एक्स माइनस टेन भी ज़ीरो के इक्वल होगा, तो इसलिए एक्स की वैल्यू यहाँ आ जाती है टेन। तो हम नेगेटिव वैल्यू को रिजेक्ट करेंगे, हम पॉजिटिव वैल्यू को ही मानेंगे आंसर को, ठीक है। तो इसलिए एक्स जो है वो टेन आ जाता है यहाँ पर। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि ये रिजेक्ट की गई और ये एक्सेप्ट की जाती है। तो इसलिए जो विड्थ है embankment की वो टेन मीटर होगी। तो मैं लिख लेता हूँ कि width of embankment equal to ten metre. तो मैं आशा करता हूँ आपको ये सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम class 10 के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।